नमस्कार दोस्तों, वेलकन वर्ल अफेर्स, मैं आपको प्रशान्दवन, नाव हाली में एजय शंकर साब गए रश्या, और रश्या से वापस भारत आते वक्त, इन्होंने एक कंट्री को विजिट किया, उस कंट्री का नाम है जॉर्जी, आपको मैं आप पर दिखाऊंगा, नाव ये विजिट बहुत ही स्पेशल थी क्योंके इस साल जॉर्जीया और भारत दोनों सलिब्रेट कर रहे हैं 25 years of diplomatic relations, और ये जो विजिट है जैशंकर साब की ये important इसलिए है, क्योंके इतिहास में पहली बार जॉर्जीया को विजिट कर रहे हैं भारत के विदेश मंदर और इस विजिट के दोरान इन्होंने एक बहुत ही जारा स्पेशल गिफ्ट दिया है जॉर्जीया को, जॉर्जीया वाइदवे बहुत छोड़ा देश है, सिर्व करीब 38 लाकिया वे अबादी है, मगर पूरे जॉर्जीया में आज के समय इस गिफ्ट की वज़े से एक बह प्राइमेरली यहाँ पर डिसकस किया गया अफगानिस्तान और तालिबान का इशु और ओवरॉल बातचीत भारत की और रूस की आज के समय काफी अच्छी है रिगार्डिंग अफगानिस्तान इशु नाव रशिया को विजिट करने के बाद जैशंकर साब गये यहाँ पर पर डिसाइड किया कि रश्या के बाद ये आपर विजिट करेंगे जोर्जिया की मगर यहाँ पर बताया जारा है कि इंडिया ने एक बहुत ही delicate message सेंड किया रश्या को क्या हुआ था कि कुछ महीने पहले रश्या के विदेश मंतरी सर गई जब भारत में आई उन्होंने भ एक बहुत ही special gift दिया तो जॉर्जिया के लोगों का क्या reaction था कर दो बहुत है आप आपने देखा किस तरीके से जॉर्जिया के विदेश मंतरी ने बहुत ही respectfully जैशंकर साब के हाथ से वो बॉक्स लिया उसके बाद कुछ प्रीस्ट नहीं वो बॉक्स लिया फिर बहुत ही respectfully उन्होंने ओनर किया यहाँ पे इस बॉक्स को नब बॉक्स के अंदर क्या था ब कोच उनकी even belongings हो सकती है तो उसको आप कहोगे रलिक तो यह बहुत ही important है आज के समय जॉर्जिया के लोगों के लिए यह special रलिक यह रलिक किसके हैं यह रलिक है केटेवान के केटेवान एक टाइम पर रानी थी काहेती रीजन की यह आप कह सकते हैं modern day जॉर्जिया का रीजन से सफाविद एमपायर से हम यह बात कर रहे हैं 16-17 संचरी की इस दोरान एक बार सफाविद एमपायर ने काफी बड़ा एक अटाग यहाँ पर लॉंच किया और long story short यहाँ पे केटावान एमपायर काफिया तक dismantle हो गया और उसके बाद जो क्वीन केटावान थी यह एक तर केटेवान दा माटर की बहुत इज़त है बताया यह जाता है कि जब इन्होंने refuse किया कि Christianity नहीं छोड़ेंगी तो इनको torture करके मारा गया था प्रामेरली आवे बात की जाती है red hot pincers की यह बहुत जादा भयानक तरीका होता है किसी को torture करने का skin जो है skin उधाडी जाती है यहा 17th to 18th century में पूरे Europe में फैल गए कई emperors के पास इनके relics थे और कुछ relics इनके पहुच गए Portugal में जी हाँ all the way to Portugal अब Portugal से कई जो यहाँ पे travelers जबाए गवा में तो अपने साथ यह इनके यहाँ पर relics भी ले के आए तो तब से लेकर अब तक इनके relics थे यहाँ पर गवा में Georgia के लोग बहुत emotional हो के इस बात को लेकर और इन्होंने आपर इंडिया को यह request करी कि please permanently इनके जो relics है यह आप हमारे देश में रख दीजिए यह हमारे देश को belong करती है और हमारे बन में बहुत special respect है हमारी queen के लिए तो इंडिया ने आपर finally 2021 में जो यहाँ पर relics है यह दे ट्रेड नहीं है मगर यहाँ पर हमने उन लोगों का दिल जीता है खैर finally मैं यह भी आट कर दूँ कि आप किसी भी एक्जाम करें पर पेपेर कर रहे हैं use the code PD10 the prices will be slashed सो इसी नोट के साथ यह है वीडियो कान thank you for listening and as always God bless you all